नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास 6 के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और जो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे साइंस का चैप्टर नंबर 1 है जिसका नाम है food where does it come from. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, अपने पहले क्वेश्चन को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया the component that we consume which provide nourishment to the body. तो देखिए ऐसा जो कंपोनेंट होता है जिसको हम लोग कंज्यूम करते हैं, इसको खाते हैं और साथ ही साथ हमको नरिशमेंट मिलता है, तो ऐसे कंपोनेंट को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है फूड। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा फूड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 है the component और the material required to prepare a food item. तो देखिए कोई भी फूड आइटम है उसको प्रिपेयर करने के लिए कुछ कंपोनेंट्स या कुछ मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है, उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं इंग्रेडिएंट्स। ठीक है, उसको इंग्रेडिएंट्स कहते हैं। इंग्रेडिएंट्स अलग-अलग चीज़ों के अलग-अलग जैसे हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर कोई आप वेजिटेबल बना रहे हैं तो उसके इंग्रेडिएंट्स में जो भी आप मसाला यूज़ कर रहे हैं, जो भी आप सब्जी यूज़ कर रहे हैं, वो सब इंग्रेडिएंट्स हो जाएंगे। साथ ही साथ जैसे आप मान लीजिए चाय बना रहे हैं तो चाय बनाने के लिए जो शुगर है, वाटर है, ये सब चीज़ें उसकी इंग्रेडिएंट्स हो जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन is question number 3। Question 3 में कहा गया the ingredients of a food item can be obtained from. तो इंग्रेडिएंट्स कहाँ से ऑब्टेन किए जाते हैं? तो ये एनिमल से भी और प्लांट से दोनों से ऑब्टेन किए जा सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Next is question number 4, chicken comes under which source of food. तो चिकन आपको पता होगा, चिकन मतलब जिसको हिंदी में मुर्गा भी कह सकते हैं, मुर्गा या मुर्गी जो भी है, ठीक है। तो ये कौन सा सोर्स होगा फूड का, क्योंकि ये एनिमल है तो ये एनिमल सोर्स ऑफ फूड है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5 है ginger is the dash of a plant that we use in cooking. तो जिंजर का कौन सा पार्ट है जो हम लोग कुकिंग में यूज़ करते हैं या जो पार्ट हम लोग खाते हैं। Number 6, the method, the method of eating और choices of food followed by living organism is called dash habit. ठीक है, तो ये कैसी हैबिट है? मेथड ऑफ ईटिंग। देखिए हमारी जो ईटिंग की हैबिट होती है, जो मेथड ऑफ ईटिंग होती है, ठीक है, चॉइस ऑफ फूड मतलब हम लोग क्या खाना पसंद करते हैं, हम लोग वेजिटेबल्स खाना पसंद करते हैं, हम लोग मीट खाना पसंद करते हैं, तो ये सब जो है ये क्या कौन सी हैबिट शो करती है? तो ये फूड हैबिट शो करती है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा फूड हैबिट। नेक्स्ट है question number 7, animals which feed on plants. देखिए ऐसे एनिमल्स जो जो प्लांट्स पे फीड करते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है हर्बीवोर्स। ठीक है, हर्बी मतलब हर्ब मतलब होता है प्लांट्स और वोर्स मतलब हो जाता है उन पे फीड करना। ठीक है, अब जैसे काऊ है, गोट है, बफेलो है, तो ये सब क्या है? आपने देखा होगा ये सब घास खाते हैं और घास क्या है? प्लांट है एक तरीके से। ठीक है, अनवांटेड प्लांट्स है हालांकि। तो इनको हम लोग किस कैटेगरी में रखेंगे? तो इनको रखेंगे हर्बीवोरस में। ठीक है, तो they are herbivores. Next is question number 9, animal which feed on animals. तो एनिमल्स पे जो फीड करते हैं उनको क्या कहा जाएगा? तो जो एनिमल्स पे फीड करते हैं उनको कहा जाता है कार्निवोरस या कार्निवोर्स। ठीक है, B option will be correct of question number 9।
Next question, animals which feed on both plants and animals. अब देखिए अगर यहाँ पर आपसे पूछा था कि कार्निवोर्स के एग्जाम्पल क्या होते हैं, तो जैसे लायन है, जैसे टाइगर है, सब कार्निवोर्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कहा गया है animals which feed on plants and animals both, ठीक है। तो जो दोनों पे जो फीड करे, मतलब जो प्लांट्स पे भी फीड करे और जो एनिमल्स पे भी फीड करे, उनको क्या कहेंगे, तो उनको कहते हैं ओमनीवोर्स, ठीक है। ये याद रखिएगा, ये ओमनीवोरस होते हैं। जैसे हम लोग हैं तो हम लोग भी एक तरीके के एनिमल्स हैं, ठीक है। तो हम लोग अगर अपने की कैटेगरी में जो भी नॉनवेज खाता होगा तो वो दोनों चीज़ें हो गया, वो वेजिटेबल्स भी खाता है, वो नॉनवेज भी खाता है, तो कहीं ना कहीं वो ओमनीवोर्स में इंक्लूड किया जा सकता है। नेक्स्ट is question number 11, जैसे बियर्स है, बियर्स भी ये क्या होते हैं, बियर्स ओमनीवोरस होते हैं। क्यों? क्योंकि बियर जो है वो हनी भी खा लेता है और बियर साथ ही साथ फ्लेश भी खा लेता है, ठीक है। तो दोनों बातें आपको याद रखनी है। बियर मतलब हिंदी में इसको भालू कहते हैं। Next is question number 12, which of the following has different eating habits compared with others, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपको चार एनिमल्स के बारे में दिया गया है और पूछा गया है कौन सा ऐसा है जो अलग है, जिसकी ईटिंग हैबिट्स अलग हैं। काऊ आपको पता है ये हर्बीवोरस है, मतलब ये सिर्फ घास खाती है। गोट भी घास खाती है, ये भी हर्बीवोरस है। बफेलो भी घास वाला ही है, मतलब ये तीनों हर्बीवोरस हो गए। लेकिन अगर लायन आप देखेंगे तो लायन हर्बीवोरस नहीं होता, लायन घास नहीं खाता। लायन क्या है, लायन is a carnivore, ठीक है। तो ये इसका आंसर सही हो जाएगा, that is option number D. Next is question number 13, which of the following is not an ingredient of tea. तो चाय का इंग्रेडिएंट इसमें से कौन सा नहीं है, तो टी लीव्स बिल्कुल सही है, शुगर भी डाली जाती है, मिल्क भी चाय में पड़ता है और साथ ही साथ ऑयल जो है वो चाय में नहीं पड़ता। तो इसका आंसर ऑयल सही हो जाएगा। तो it is not an ingredient of tea. Next is question number 14, beehive is a place. देखिए बीहाइव क्या होता है, बीहाइव का हिंदी अगर देखेंगे तो ये होता है बरैया का छत्ता। अब नाम सुना होगा आपने बरैया का छत्ता, इसमें कौन रहता है, तो इसमें सिंपल सी बात है हनी बी जो होती हैं, जो बी होती हैं वो रहती हैं। तो B will be the correct answer, that is B, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 है, sprouts are the small white parts that grow out of. अब देखिए आपने देखा होगा जब चना, अगर चने जैसे कोई भी चीज़ है या कोई भी दाल है, अगर चने को आप थोड़ा सा मॉइस्ट एरिया में या मॉइस्ट जगह पे आप कोई भी गीले कपड़े में बांध के रख दें दो, एक दो दिन के लिए, तो आपने देखा होगा उसके ऊपर से छोटे छोटे से कुछ ग्रोइंग ये मतलब छोटे छोटे से पार्ट्स निकलने लग जाते हैं, तो उसको क्या कहते हैं, ठीक है। तो वो किस में से निकलते हैं, तो वो सीड में से निकलते हैं, ठीक है। तो चने का जो सीड होती है, जो चना होता है वो एक सीड है, तो उसमें से निकलते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है, they are called sprouts. और वो बहुत हेल्दी होते हैं, उसमें प्रोटीन्स बहुत ज़्यादा होते हैं, ये बात आप याद रखिएगा। नेक्स्ट is question number 16, which of the following is not an ingredient of kheer. अब देखिए खीर भी आप लोग ने खाई होगी, पता होगा खीर में क्या क्या पड़ता है, बहुत स्वादिष्ट होती है। तो खीर में क्या नहीं पड़ता है पूछा गया है, तो मिल्क पड़ता है, तो ये गलत होगा ऑप्शन। राइस भी पड़ता है, पल्सेस नहीं पड़ती, पल्सेस मतलब दाल जो है, ये ऑप्शन गलत है, तो सी आंसर इसका गलत हो जाएगा। बाकी D is also correct answer, तो ए बी और सी डी तो पढ़ते हैं, बस इसमें कौन सा नहीं पड़ता है, not an ingredient, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C.
मिल्च एनिमल्स प्रोड्यूसेस, तो मिल्च एनिमल्स क्या प्रोड्यूस करते हैं? तो मिल्च एनिमल्स वो एनिमल्स होते हैं जो मिल्क प्रोड्यूस करते हैं। तो milk producing animals are called milch animals, ठीक है। मीट गलत है, हनी गलत है और फाइबर्स भी गलत है, ठीक है। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर, अब मिल्च एनिमल्स के अगर एग्जांपल देखे जाएँ तो काउ है, बफेलो है, गोट है, बहुत सारे एग्जांपल्स हैं। क्वेश्चन नंबर 18 देख लेते हैं। और sprouted seeds are rich source of, अब देखिए स्प्राउटेड सीड्स किस क्या चीज़ में रिच होते हैं? बहुत ज़्यादा फैट्स में बहुत ज़्यादा रिच नहीं होते, विटामिन्स भी नहीं होता है, कार्बोहाइड्रेट्स भी नहीं होता है, बहुत ज़्यादा रिच होते हैं किसमें? प्रोटीन्स में। इसीलिए आपने देखा होगा जो बहुत बड़े प्लेयर्स होते हैं, मतलब जो स्पोर्ट्समैन होते हैं, क्योंकि उनको उनके शरीर को प्रोटीन्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो उनको हमेशा ये प्रेफर किया जाता है, ये रेफ़र किया जाता है कि ये लोग प्रोटीन्स रिच चीज़ों को खाएँ, जिसमें से स्प्राउटेड सीड्स भी बहुत आगे आती हैं। नाइनटीन्थ क्वेश्चन देखते हैं, which part of spinach and cabbage is used for eating. तो स्पिनच मतलब पालक होता है, कैबेज मतलब बंधा होता है। इसका कौन सा पार्ट हम लोग खाते हैं पूछा गया है। A option is food, B option is leaf, C option is roots. तो हम लोग इसका फूड तो नहीं खाते, रूट्स भी नहीं खाते हैं, क्या खाते हैं? लीव्स खाते हैं। तो B option will be the correct of question number 19। Next question देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 है। क्वेश्चन 20 में क्या कहा गया है? Meat, egg, honey, milk are obtained from. तो ये किससे ऑब्टेन किए जाते हैं? तो मीट आपको पता है एनिमल से ऑब्टेन किया जाएगा, एग भी एनिमल से ही ऑब्टेन किया जाता है, साथ ही साथ एनिमल बोले बर्ड बोले, ठीक है। हनी अगर देखा जाए तो ये बी से ऑब्टेन किया जाता है, ये भी एक एनिमल ही की कैटेगरी में आएगा, ठीक है, इंसेक्ट की कैटेगरी में आएगा। और मिल्क भी क्या है, एक तरीके से एनिमल से ही ऑब्टेन किया जाएगा, ठीक है, प्लांट से कोई भी ऑब्टेन नहीं किया जा रहा है। तो यहाँ पर ट्वेंटी क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा दैट will be animals, ठीक है। एनिमल्स का मतलब यहाँ पर इंसेक्ट्स भी आ गया, ठीक है, ये बात याद रखिएगा, एनिमल्स में इंसेक्ट्स भी इंक्लूड हो गया है इस चीज़ को, और बर्ड्स भी इंक्लूड हो गई हैं, ठीक है। एनिमल्स को आप बहुत ज़्यादा डीप में मत लिख जाइएगा, एनिमल्स में हमने इंसेक्ट भी इंक्लूड कर दिया और बर्ड्स को भी इंक्लूड। बेटा इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 में कहा गया है given below are the names of some animal. अब एनिमल दिए गए हैं, जैसे गोट दिया गया है, ह्यूमन बींग्स दिए गए हैं, कॉकरोच दिया गया है और ईगल दिया गया है, ठीक है, ये एनिमल्स हैं। पूछा गया है which of the above animals form a pair of omnivorous. तो ओमनीवोरस इनमें से कौन कौन है? ओमनीवोरस वो होते हैं जो ग्रास या जो एनिमल्स भी खा सकते हैं और जो प्लांट्स भी खा सकते हैं, तो उनको ओमनीवोरस कहा जाता है। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें गोट जो है वो तो हर्बीवोर्स होती है, ह्यूमन बींग्स ओमनीवोरस होते हैं, कॉकरोच भी ओमनीवोरस होता है, ईगल जो है ये भी क्या होता है, ये भी आ, ये कार्निवोर होगा, हर्बीवोर नहीं होगा। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा, जिसमें ऑप्शन 2 और ऑप्शन 3 है वो करेक्ट है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। Next question is question number 22। Question number 22 में देख लेते हैं, honey bee makes honey from. तो हनी बी हनी कहाँ से बनाती है? तो इसका बहुत सिंपल सा आंसर है नेक्टर। तो nectar is the correct answer of question number 22। Question 23 देखते हैं, इसमें कहा गया below are the names of some animals. तो यहाँ पे भी कुछ एनिमल्स के नाम दिए गए हैं, जैसे काऊ है, शीप है, हॉर्स है और ऑक्स है। Which of the following are the source of milk for human beings. तो ह्यूमन बींग्स को मिल्क कौन प्रोवाइड करता है ये आपको बताना है। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो काउ मिल्क प्रोवाइड करती है ह्यूमन बींग्स को, इसके बाद शीप भी मिल्क प्रोवाइड करती है ह्यूमन बींग्स को, हॉर्स मिल्क नहीं प्रोवाइड करता, ऑक्स भी मिल्क नहीं प्रोवाइड करती है। तो इसका आंसर हो जाएगा 1 एंड 2, 1 एंड 2 है option number B. Next is question number 24, इसमें देख लेते हैं given below are the list of edible plants. तो इसमें से एडिबल प्लांट जो जो हैं उनकी लिस्ट दी गई है, जैसे बनाना है, पंपकिन है, लेडी फिंगर है और ब्रिंजल है। Which pair of plants have two और मोर एडिबल पार्ट्स, इसमें से कौन से ऐसे प्लांट है जिनमें दो या दो से ज़्यादा एडिबल पार्ट्स होते हैं। ठीक है, तो बिल्कुल बनाना में बिल्कुल होता है और पंपकिन में भी होता है, लेडी फिंगर में नहीं होता, ब्रिंजल में भी नहीं होता। तो इसका आंसर हो जाएगा 1 एंड 2, 1 एंड 2 है option number A. Next question, question number 25 देख लेते हैं। The part of a banana plant not used for food. तो बनाना का कौन सा ऐसा पार्ट होता है जो फूड की तरह यूज़ नहीं किया जाता? तो फ्लावर यूज़ किया जाता है, फ्रूट भी यूज़ किया जाता है, फ्रूट तो सभी लोग खाते होंगे, स्टेम भी यूज़ करी जाती है, बस रूट को हम लोग फूड में यूज़, फूड खाने में इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D. Last question जो हमारा आज का है वो है read each of the terms and identify the odd set. यहाँ पे आपको चार सेट्स दिए गए हैं, आपको बताना है कौन में से कौन सा अलग है। तो काऊ, मटर, बिल, मिल्क और बटर बिल्कुल सही है, क्योंकि काऊ जो है वही मिल्क देगी और मिल्क से क्या बनेगा, बटर बनेगा। हेन क्या देती है, मीट और मिल्क एग दोनों चीज़ देगी हेन, बिल्कुल सही है। गोट से क्या मिलता है, मिल्क भी मिलता है और मीट भी मिलता है, ये भी सही है। लेकिन अगर यहाँ पे आप डी ऑप्शन देखें तो प्लांट दिया गया है, वेजिटेबल दिया गया है, बटर मिल्क दिया गया है, जो कि ऑड सेट है। ठीक है, तो ये क्योंकि अलग है तो तीनों ऑप्शन तो सही थे, कौन सा ऑप्शन गलत था, ऑड सेट कौन सा था, ऑप्शन नंबर डी इसमें सही हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारे जो 25 या 26 क्वेश्चन थे, ये आज के हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लास 6 का चैप्टर नंबर 1 का सेट था। बाकी के जो भी हमारे MCQs हैं वो हम लोग ने प्लेलिस्ट में लगा लिए हैं, आप लोग जाके उसमें चेक कर सकते हैं और अपने चैप्टर को रिवाइज कर सकते हैं। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।